आपके अपने channel doctor Premwati Yadav homeopath में स्वागत है। आज हम लोग Diabetes के बारे में बात करने वाले हैं कि अगर किसी पर्सन को Diabetes है तो आप कैसे पता करें कि किस टाइप का Diabetes है, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए और कौन सी मेडिसिन इसके लिए सुटेबल है। तो आप अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। Diabetes, इसको हम मधुमेह के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें सबसे पहले हमें सिम्टम क्या देखने को मिलता है? पॉलीयूरिया मतलब बहुत ज्यादा पेशाब का होना, पॉलीडिप्सिया मतलब बहुत ज्यादा पानी का प्यास लगना, पॉलीफेजिया मतलब बहुत ज्यादा खाना खाना। मतलब तीन चीज आप देख रहे हैं, बहुत ज्यादा खाना, बहुत ज्यादा वॉशरूम जाना और बहुत ज्यादा पानी पीना। ये तीनों सिम्टम्स हमें Diabetes में देखने को मिलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि पर्सन को टाइप वन है या टाइप टू। तो अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो 95% चांसेस होता है कि टाइप टू Diabetes ही हमें यहाँ देखने को मिलता है, बट पाँच परसेंट ऐसे भी केसेस होते हैं जिसमें टाइप वन देखने को मिलता है। ठीक है, तो टाइप वन होता किन लोगों में है? अगर कोई बच्चा है जैसे पाँच से छह साल, यूजुअली छह से आठ साल के बच्चों में हमें टाइप वन Diabetes देखने को मिलता है। यंग एज पर्सन में अगर Diabetes हो जाए तो भी हम सोच सकते हैं कि टाइप वन है, या तो एडल्सन्स, ऐसे लोगों में टाइप वन देखने को मिलता है। टाइप वन का अभी तक कॉज तो नहीं पता चला है, बट ये ऑटो इम्यून डिसीज है। अब हम टाइप टू की बात कर लेते हैं। तो टाइप टू का जो पर्सन होता है वहां पे क्या होता है कि इंसुलिन रेजिस्टेंस देखने को मिलता है सेल में। मतलब टाइप टू है, इसका पर्सन जो है ओबेस है, बहुत ज्यादा मोटा है। अब बहुत मोटा है तो इससे आप समझ सकते हैं कि बहुत ज्यादा खाता पीता है। बहुत ज्यादा अगर खाना खा रहा है वो, तो कहीं ना कहीं जो भी हम खाना खाते हैं वो क्या है, प्रोटीन है, फैट है, कार्बोहाइड्रेट है। तो ये जब भी ब्रेक डाउन होता है तो ये ग्लूकोज फॉर्म करता है। तो ये ग्लूकोज क्या हो गया, सेल के लिए रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं दिखा दिया। तो इसकी वजह से जो Diabetes हो रहा है वो टाइप टू है। तो इसका फर्स्ट कारण हो सकता है ओबेसिटी हो सकता है। सेकंड हो सकता है इसका लैक ऑफ एक्सरसाइज, मतलब सेडेंटरी लाइफ स्टाइल है, बिल्कुल भी हिलना डुलना पसंद नहीं है उसको। तीसरा हो सकता है हाइपरथायरॉयडिज्म, अगर किसी को थायराइड है तब भी हो सकता है। उसके अलावा यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि जेनेटिक फैक्टर पॉजिटिव देखने को मिलता है। मतलब हमें पता चलता है कि मेरे दादाजी को भी था, मेरे पापा को भी था, मेरे दादाजी को भी, दादाजी को भी था, मतलब कहीं ना कहीं फैमिली हिस्ट्री आपको टाइप टू में पॉजिटिव देखने को मिलती है। वहीं टाइप वन में ऐसा नहीं है। टाइप वन में फैमिली में हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। टाइप टू किन लोगों में ज्यादातर दे-, देखने को मिलता है? तो जो लोग बड़े हो चुके हैं, बूढ़े हो चुके हैं, उन लोगों में कहीं ना कहीं टाइप टू हमें देखने को मिलता है। अब हम गेस्टेशनल Diabetes की बात कर लेते हैं। गेस्टेशनल Diabetes से आपको समझ में आ रहा हो, कहीं ना कहीं प्रेगनेंसी से रिलेटेड है। अगर कोई वुमेन है, प्रीवियस हिस्ट्री है कि उसको कभी भी Diabetes नहीं रहा है, लेकिन वो प्रेग्नेंट है और लास्ट का जो थ्री मंथ है वहां पे ब्लड ग्लूकोज लेवल इंक्रीज हो गया है, तो आप कह सकते हैं कि इसको Diabetes हो गई। तो वहां पे आप डाइट एंड एक्सरसाइज करवाएंगे और डॉक्टर से मिले तुरंत, आप डेफिनेटली ठीक हो जाएंगे। इसके बाद हम बात करते हैं कि हम कैसे कंफर्म करेंगे कि पर्सन को Diabetes है, मतलब कितना ब्लड ग्लूकोज लेवल होना चाहिए किस टाइम पे।
तो अगर कोई पर्सन है, हम उसका रैपिड ब्लड शुगर करते हैं, मतलब किसी भी टाइम, जैसे मैं दोपहर में गई, मैंने ग्लूकोमीटर से ग्लूकोज टेस्ट करवा लिया, अगर 200 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज्यादा आता है या इक्वल आता है तो हम कहते हैं कि कंफर्म है पर्सन को Diabetes है। कब? किसी भी टाइम अगर करवाया उस कंडीशन में। वहीं पे हम अगर फास्टिंग की बात करते हैं कि मतलब पर्सन है, सुबह से कुछ भी नहीं खाया, खाली पेट उसने ब्लड टेस्ट करवाया, तो अगर ग्लूकोज लेवल अंडर 100 मिलीग्राम पर डेसीलीटर है तो हम इसे नॉर्मल में कंसिडर करते हैं। वहीं 100 से 125 मिलीग्राम पर डेसीलीटर है तो प्री डायबिटिक, मतलब Diabetes होने के इसको चांसेस हैं। और वहीं अगर मोर देन 126 देखने को मिल रहा हो तो आप कहते हैं कि इसको कंफर्म है कि इस पर्सन को Diabetes है। तो अगर किसी पर्सन को Diabetes हो गया है तो उसे क्या करना चाहिए? जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि हम जो भी खाते हैं वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है। तो यूजुअली हम रोटी तो डेली ही खाते हैं, चावल डेली ही खाते हैं, ये सब क्या है, शुगर का ही सोर्स है। तो हम आटे में क्या कर सकते हैं जिससे आपको कंट्रोल किया जा सके ग्लूकोज लेवल को, तो गेहूं के आटे की वजह कोई भी मोटे दाने वाला जो भी होता है उस चीज का आटा खाएं आप। उसमें आप हमारी पालक हो गई, मेथी भाजी हो गई या ड्रम स्टिक हो गई, उसकी भाजी ऐड कर लें। उससे क्या होगा, कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कहीं ना कहीं आटे में कम हो रही है, तो उससे भी ग्लूकोज लेवल कंट्रोल रहेगा। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, इसका जो भी पर्सन होगा उसके अप-, अपने फूट को बहुत सिक्योर रखना चाहिए, क्योंकि अगर फूट अल्सर एक बार हो जाए या फूट में चोट लग जाए डायबिटिक पर्सन को तो बहुत ही मुश्किल से ठीक होता है, जिससे बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हमें देखने को मिल सकते हैं। तो हमेशा अच्छी चप्पल प्रिफर करनी चाहिए। मैनेजमेंट की बात कर लेते हैं तो अगर टाइप टू पेशेंट है Diabetes का तो सबसे पहले तो उसे वेट लॉस करना चाहिए। और रात में अगर मेथी का दाना जैसे छह से सात पीस ले ले और उसको पानी में फूलने दे दे, सुबह के समय मेथी के दाने के पानी को पी ले और उस दाने को चबा ले, लहसुन की एक कली सैगी चबा ले, तो उससे भी Diabetes कहीं ना कहीं कंट्रोल रहता है। तो Diabetes का सबसे ज्यादा कॉम्प्लिकेशन क्या देखने को मिलता है किस ऑर्गन में, तो हमारे हार्ट को ये सबसे ज्यादा इन्वॉल्व करता है। तो हार्ट अगर इन्वॉल्व होगा तो यहाँ पे उसकी वजह से कहीं ना कहीं मायोकार्डियल इन्फार्क्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। तीन से पांच गुना ज्यादा चांसेस होते हैं कि डायबिटिक पर्सन को हार्ट अटैक आ सकता है, जिसे हम एमआई या मायोकार्डियल इन्फार्क्शन भी कहते हैं। कई बार कोरोनरी आर्टरी में ब्लॉकेज भी देखने को मिलता है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो हमारे शुगर कंटेंट है वो जमा होते जा रहे हैं, तो वही कहीं ना कहीं ब्लॉकेज कॉज कर देते हैं। तो इसलिए आपको शुगर हमेशा कंट्रोल रखना चाहिए, मीठी चीजों को अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको तब भी डिजायर बहुत ज्यादा हो रही हो तो उस समय आप गुड़ का यूज कर सकते हैं, बहुत थोड़ा सी क्वांटिटी में आप ले सकते हैं। इसके अलावा अब हम होम्योपैथी ट्रीटमेंट की बात कर लेते हैं कि हम कौन सी मेडिसिन का यूज कर सकते हैं।
तो आप सबसे सब लोगों को पता होगा साइजियम जम्बोलेनम, ये बहुत अच्छी Homeopathic medicine है। जिमनेमा, इसका भी आप यूज कर सकते हैं। इसका रिजल्ट मतलब सडन अगर किसी पर्सन का 300 या 400 ब्लड ग्लूकोज लेवल है तो ये सडन ही डिक्रीज करने में बहुत हेल्प करती है। कैक्टस ग्रैंडिफ्लोरस हो गई, जैसे मैंने बताया कि हार्ट को इम्पैक्ट करता है ये कहीं ना कहीं, तो कैक्टस का बहुत अच्छा एक्शन हमारे पैनक्रियाज में तो देखने को मिलता ही है, हमारे हार्ट में भी इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। एम्ब्राग्रीसिया हो गई, एम्ब्राग्रीसिया कहीं ना कहीं पैनक्रियाज के एक्शन को इंक्रीज कर देता है। पैनक्रियाज ही इंसुलिन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो अगर उसका एक्शन इंक्रीज होगा तो कहीं ना कहीं हमारा ब्लड ग्लूकोज लेवल मेंटेन होने लगता है। आप इन सारी मेडिसिन का कॉम्बिनेशन मदर टिंचर फॉर्म में यूज कर सकते हैं। इक्वल क्वांटिटी में मेडिसिन ले लें और उनको 20 बूंद दवा की आधे कप पानी में दिन में 3 बार यूज कर सकते हैं। और अकॉर्डिंग टू सिम्टम भी आपका ट्रीटमेंट चल सकता है, आपको जो भी सिम्टम आ रहे हो। अगर आप मुझसे ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं तो आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं seven four one five one zero seven four nine four पे। मैं मेडिकल रिलेटेड वीडियो अपने इंस्टाग्राम पे भी डालती हूँ, उसके लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं डॉक्टर डॉट Premwati Yadav. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, जो भी डाउट हो आप पूछ सकते हैं। Thank you for watching.